अस्सलाम वालेकुम and welcome to my YouTube channel. जैसा कि मैंने आपको कहा था कि जैसे ही हमारी machine learning playlist complete होगी, मैं इन दो प्रोजेक्ट्स का जो कि हमने तीन पाइपलाइंस उसकी क्रिएट की थी, जिसके अंदर ईडीए शामिल था, फीचर इंजीनियरिंग शामिल थी और फीचर सिलेक्शन शामिल थी, उसकी हम मॉडल क्रिएशन करेंगे और उस मॉडल को सेव कराएंगे अपनी पर्सनल directory के अंदर। इस मॉडल को हम यूज़ भी करेंगे और उससे predictions भी हासिल करेंगे, लेकिन मॉडल डिप्लॉयमेंट अभी बाकी है। मॉडल डिप्लॉयमेंट क्या होती है कि जब हमारे पास मॉडल क्रिएट हो जाता है तो हम उसको टेस्ट करने के बाद, अपने सिस्टम के ऊपर टेस्ट करने के बाद डिप्लॉय कर देते हैं cloud पे। अब cloud कोई भी हो सकता है, हेरोकू cloud प्लेटफॉर्म्स भी हो सकते हैं या AWS या एज्योर भी हो सकता है। इन डिप्लॉयमेंट्स की मैं अलग से एक प्लेलिस्ट बनाऊंगा जो कि अभी प्री प्रोडक्शन फेज फेज़ के अंदर है, और जैसे ही वो कंप्लीट होगी मैं उन मैं उनको रिलीज़ कर दूंगा, जिसके अंदर हम डिफरेंट तरीक़ों से अपना machine learning model जो है वो डिप्लॉय कर रहे होंगे। तो जैसा कि हमने यहाँ पे तीन पाइपलाइंस अपनी क्रिएट कर ली थी, अगर मैं आपको शुरू से दिखाऊं तो यहाँ पे हम लोगों ने अपनी exploratory data analysis, feature engineering, feature selection complete कर दी थी। आज हम मॉडल बिल्डिंग की तरफ बढ़ रहे हैं और उसके बाद मॉडल डिप्लॉयमेंट की एक प्लेलिस्ट आएगी, जिसके बाद मैं यहाँ पे मॉडल डिप्लॉय भी करके दिखाऊंगा आपको आ, किसी भी cloud प्लेटफॉर्म के ऊपर। तो ये मेरा पूरा, ये मेरी पूरी नोटबुक थी जिसके ऊपर मैंने ईडीए परफॉर्म किया और उसके बाद यहाँ पे मेरे पास रिज़ल्ट्स आ गए। मैंने अपना डाटा जो है वो इस फॉर्म में कर दिया था कि अब मैं उसको machine learning algorithms के हवाले कर दूँ। तो यहाँ पे फीचर सिलेक्शन के वक्त मेरे पास 21 फीचर्स रह गए थे और बाकी फीचर्स जो हैं वो रिमूव कर दिए गए थे क्योंकि वो इम्पॉर्टेंट नहीं थे। ठीक है, अब हम आगे बढ़ेंगे, हम अपना एक्स डाटा देख लेते हैं जिसके अंदर हमारे पास twenty, twenty, twenty one features मौजूद हैं, जिसके अंदर सब क्लास है, एम एस जोनिंग है, नेबरहुड है, ओवरऑल क्वालिटी है, ईयर मॉडिफिकेशन, ईयर ईयर मॉडिफिकेशन है, रूफ स्टाइल है, बेसमेंट क्वालिटी है एंड सो ऑन। ठीक है, और मेरे पास वाई हेड मौजूद है जो कि वाई डॉट हेड मैंने जब इसको किया तो मेरे पास रिजल्ट्स आ गए सेल प्राइजेस के, और यहाँ पे मेरे पास सेल प्राइस मौजूद हैं। एक्स डॉट शेप अगर मैं करूँ तो मेरे पास 21 फीचर्स मौजूद हैं और 1460 रॉज मौजूद हैं, जबकि वाई डॉट शेप अगर मैं करूँ तो मेरे पास 1460 रॉज मौजूद हैं सिंगल कॉलम के। ठीक है, अब मैं करूँगा अपनी data scaling through standard scaler. मैंने यहाँ पे अपनी स्टैंडर्ड स्केलिंग कर दी और मैंने यहाँ पे एक्स जो है वो अब मेरे पास कुछ इस फॉर्म में आ चुका है जो मेरे फीचर्स थे। खैर, अब मैं यहाँ पे एक ट्रेन टेस्ट स्प्लिट भी कर देता हूँ ताकि मैं अपने जो मेरे पास, जब मेरे पास मॉडल क्रिएट हो जाए और जब मैं उसको सेव करवा दूँ तो मैं आपको एक मॉडल predictions भी करके दिखा दूँ कि किस तरह से मॉडल predictions हो रही होती हैं।
ठीक है, तो machine learning model creation pipeline phase starts from here. हम एक्सट्रीम ग्रेडियंट बूस्टिंग यूज़ करेंगे इस, अ, नोटबुक के अंदर अपनी, अ, प्रेडिक्शंस, अपना मॉडल क्रिएट करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने और रैंडमाइज्ड और रैंडमाइज्ड सर्च सीवी यूज़ करेंगे हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग के लिए। तो मैंने यहाँ पे हाइपर रैंडमाइज सर्च सीवी को इंपोर्ट करा लिया और एक्सट्रीम ग्रेडियंट बूस्टिंग को इंपोर्ट करा लिया। ये सिर्फ एक फंक्शन है जो कि टाइम को देख रहा होता है कि हम के इस फंक्शन को एग्जीक्यूट के इस फंक्शन को एग्जीक्यूट होने में कितना टाइम लगेगा, या ये मॉडल जब क्रिएट होगा तो कितने टाइम, कितना इसको वक्त लग रहा है। आ, अच्छा सॉरी, यहाँ पे मैंने इसको इंपोर्ट करा लिया, उसके बाद मैंने यहाँ पे टाइमर इंपोर्ट करा लिया और मेरे पास रिग्रेसर के अंदर X G boot regressor, X G boost regressor आ चुका है। यहाँ पे कुछ हाइपर पैरामीटर्स हैं जो कि लर्निंग रेट है, max depth of a tree, minimum child weight, gamma, column sample by tree, इनको भी मैं रन कर देता हूँ। उसके बाद मैंने यहाँ पे रैंडमाइज्ड सर्च सीवी, इसके अंदर मैंने रिग्रेशन, ये जो मेरा रिग्रेसर था एक्स जी बूस्ट का रिग्रेसर उसे, और पैरम डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर मैंने पैरामीटर्स दे दिए। जब मैं इस रैंडमाइज सर्च सीवी को शिफ्ट प्लस टैब करूँगा तो मेरे पास यहाँ पे तमाम पैरामीटर्स आ जाएंगे कि मुझे कौन-कौन से पैरामीटर्स इसके अंदर देने हैं। तो यहाँ पे मेरे पास सबसे पहले एस्टिमेटर है जो मुझे देना होगा अपना, कि मुझे कौन सा मॉडल अपना यहाँ पे एग्जीक्यूट करवाना है। उसके बाद मुझे यहाँ पे पैरामीटर्स बताने होंगे, पैरामीटर डिस्ट्रीब्यूशन, जिस जो कि मेरे पैरामीटर्स यहाँ पे हैं, ये इन तमाम, अ, के कॉम्बिनेशंस को लेके ये एक, अ, मॉडल क्रिएट करेगा। उसके बाद हमें बताएगा कि बेस्ट पैरामीटर्स कौन से हैं जिसके थ्रू बेस्ट रिजल्ट्स हमें मिल रहे हैं। ठीक है, उसके बाद एन आइट्रेशन हमने यहाँ पे 5 रखी है कि वो 5 बार आइट्रेट करे। स्कोरिंग हमने आर टू या आर स्क्वायर स्कोरिंग रखी है, और इसके अलावा क्रॉस वैलिडेशन हमने 5 रखी है। ठीक है, और अब हम यहाँ पे random dot, random search dot fit कर देंगे अपने एक्स और वाई डेटा के साथ। ठीक है, इसने 3.2 सेकंड्स लिए और इसने मुझे बता दिया कि मेरे, अ, मेरा जो, अब ये मुझे बताएगा कि मेरा best estimator X G boost regressor के अंदर मेरे पास बेस्ट पैरामीटर्स कौन से थे। तो ये जो मैंने इसको पैरामीटर्स बताए थे उन्हीं पैरामीटर्स के अंदर से ये मुझे वैल्यूज़ बता देगा कि जो आपने वैल्यूज़ हमें, अ, सजेस्ट की थी उन वैल्यूज़ के अंदर जो बेस्ट थी वो ये थी जिसके थ्रू आप बेस्ट रिजल्ट्स ले सकते हैं। इन पैरामीटर्स के साथ प्लस डिफरेंट पैरामीटर्स के साथ मैंने यहाँ पे बेस स्कोर मैंने 0.5 रखा। बे-, अ, मैंने ये वाली जो एक्स जी बूस्ट रिग्रेसर की जो मैंने पैरामीटर्स उठाए हैं वो मैंने यहाँ से चेक किए थे और उसके बाद मैंने उन्हें ट्यून किया था उस हिसाब से ही। सॉरी, ये वाली नहीं थी, ये थी एपीआई रेफरेंस। तो जब मैंने यहाँ पे फॉर एग्जांपल बेस स्कोर मुझे जो है वो देखना था कि मुझे क्या रखना चाहिए, तो मेरे पास base score the initial prediction score of all instance global bias, ठीक है। और बूस्टर फिर मैंने देखा था कि बूस्टर मुझे क्या रखना चाहिए, तो मेरे पास बूस्टर के लिए जीबी लीनियर आया था और जीबी ट्री आया था। तो मैंने मेरे मेरे पास जैसा कि लीनियर डाटा मौजूद था तो मैंने जीबी लीनियर के साथ को गया था। इसके अलावा भी यहाँ पे बहुत सारे जैसे ये ऑब्जेक्टिव हैं, मैंने इसको रिग्रेशन टी डी करके ये रखा था। ऑब्जेक्टिव भी अगर मैं देखूँ यहाँ पे तो मुझे मिल जाएगा इस एपीआई रेफरेंस के अंदर। तो यहाँ देखें ये बाइनरी लॉजिस्टिक है, अगर मेरे पास बाइनरी प्रॉब्लम स्टेटमेंट होती तो मैं बाइनरी लॉजिस्टिक के साथ जाता, लेकिन मेरे पास रिग्रेशन प्रॉब्लम स्टेटमेंट थी तो इसीलिए मैं आ, अपने इसीलिए मैं इसके साथ गया R E G two E D, ठीक है। अच्छा, रैंडम स्टेट मैंने ज़ीरो रखी है, इसी इसके अलावा जितने भी आपको पैरामीटर्स नज़र आ रहे हैं ये मैंने पैरामीटर्स इसके साथ ही रखे। खैर, उसके बाद मैंने यहाँ पे क्रॉस वैलिडेशन की ताकि मुझे पता चल जाए मेरे मॉडल का बेस्ट स्कोर क्या है, मेरे मॉडल का वर्स्ट स्कोर क्या है और मेरे मॉडल को मीन स्कोर क्या है, जो कि मैं आगे कन्वे कर सकूँ कि मेरा मॉडल जो है उसका एवरेज स्कोर ये आ रहा है, मैक्सिमम ये आ रहा है और मिनिमम ये आ रहा है। तो मैंने यहाँ पे इसकी क्रॉस वैलिडेशंस की, जो कि मैंने cross validation C V equals to ten रखा, दस क्रॉस वैलिडेशंस मैंने करवाई हैं, ठीक है। तो मेरे पास यहाँ पे स्कोर्स आ गए, दस अलग अलग स्कोर्स आ गए, जिस जो इसने तमाम डाटा सेट को स्प्लिट करने के बाद, पूरे डाटा सेट को इसने स्प्लिट करने के बाद, जो दस दफ़ा स्प्लिट करने के बाद इसने इन वैल्यूज़ को ये प्रिडिक्ट करने के बाद इन वैल्यूज़ को ये लेके आया। मेरी क्रॉस वैलिडेशन के फोल्ड क्रॉस वैलिडेशन के ऊपर मेरी वीडियो है, आप ज़रूर जाके देखिएगा, उसके अंदर ये किस तरह से काम कर रहा होता है ये मैंने पूरा आपको बताया है। खैर, मेरे पास मैक्सिमम स्कोर आया पॉइंट एट नाइन, तकरीबन नाइन्टी परसेंट मेरे पास स्कोर इस मॉडल का आ रहा है और मेरे पास मिनिमम जो आ रहा है वो एटी वन परसेंट आ रहा है और मीन अगर मैं देखूँ तो एटी सेवन पॉइंट फाइव के करीब मेरे पास इस मॉडल का स्कोर आ रहा है, जो कि मैं आगे अपने क्लाइंट को कन्वे कर सकता हूँ कि मेरे पास मैक्सिमम स्कोर नाइन्टी परसेंट तक तकरीबन आ रहा है और मेरे पास जो मिनी मीन जो है मेरा वो एटी सेवन पॉइंट फाइव मीन आ रहा है। खैर, मॉडल क्रिएटेड, हमारा मॉडल क्रिएट हो चुका है। Now we are saving it on disk for further cloud deployments, ठीक है। हम इसको पिकल के थ्रू अपने अपने machine learning model को अपने डिस्क के ऊपर सेव करेंगे। तो ये यहाँ पे आप अपना नाम, अपने मॉडल का नाम दे सकते हैं डॉट पिकल डॉट डेट। मैंने यहाँ पे प्यूमा दिया है, आप कुछ भी दे सकते हैं, एक्स जी रिग्रेसर भी दे सकते हैं, ठीक है।
इसके बाद अब अगर मुझे अपना डाटा, ये तो मैंने अपना यहाँ पे सेव करा दिया और ये मुझे मिल भी जाएगा, मैं यहाँ पे देख लेता हूँ। ठीक है, ये मेरा Data science का pipeline, data science all pipeline, ये डेटा सेट है। और इसके अंदर अगर मैं देखूँ तो मुझे ये, ये देखें यहाँ पे अभी अभी ये कुछ सेकंड्स पहले ये X G regression dot pickle dot dat के नाम से ये सेव हो चुकी है। अब, अब मुझे इस मॉडल को अपने पास टेस्ट भी करना है कि ये मेरे क्या रिजल्ट्स दे रहा है। ठीक है, तो मैंने इसको पिकल फॉर्मेट, मतलब मैंने इसको दोबारा लोड किया और जो मैंने पहले यहाँ पे राइट, राइट बफर किया था, अब मैं रीड बफर करूँगा। ठीक है, और मैं यहाँ पे इसको दे दूँगा कि वो इसे X G regression dot pickle dot dat file को ये रीड करे। ठीक है, इसने रीड कर लिया और उसके बाद यहाँ पे मेरे पास वाई प्रेडिक्शन का मैंने एक वेरिएबल लिया जिसके अंदर मैं loaded model dot predict X test, जो कि मेरा टेस्ट वेरिएबल था, ठीक है, मैंने यहाँ पे एक्स टेस्ट कर दिया। अब मेरे पास यहाँ पे वाई प्रेडिक्शंस आ चुकी हैं, तो यहाँ पे ये देखें ये वाई प्रेडिक्शन की तमाम वैल्यूज़ यहाँ पे आ चुकी हैं। अब जो है वो यूज़ कर सकते हैं, मतलब ये कि जो मेरा मॉडल जो मैंने सेव करवाया और उसके बाद जो मैंने इसकी predictions ली तो ये मुझे बिल्कुल सही से predictions दे रहा है। और मैंने इसकी स्कोर पहले ही देख लिया था कि मेरे पास स्कोर जो है वो मीन स्कोर 87, 87 तकरीबन 87.5 के करीब ये मुझे, अ, इस, अ, मेरा जो मॉडल जो है इसकी एक्यूरेसी दे रहा है रिग्रेसर। जब हमारी मॉडल डिप्लॉयमेंट कंप्लीट हो जाएगी तो इसकी नेक्स्ट क्लास करेंगे और इसके अंदर हम, अ, इस मॉडल को, अ, डिप्लॉय करेंगे cloud के ऊपर, जो कि हेरोकू cloud प्लेटफॉर्म भी हो सकता है या फिर, अ, देखेंगे कोई, अ, ए डब्ल्यू एस या एज्योर के ऊपर भी अगर, अ, मौका लगा तो मैं इंशाल्लाह आपको ज़रूर बता, ज़रूर वीडियो के थ्रू मैं, अ, कन्वे करूँगा। उम्मीद करता हूँ आपको आज की इस क्लास से फ़ायदा हुआ होगा। अ, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।